नवश्कार दोस्तों इजी नोकरी चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दा रिवोल्ट आफ इटी फिफ्टी सेवन स्पोई म्यूटिनी भारत का पहला सुतंता संग्राम 1857 का विद्रो या सिपाही विद्रो दोस्तों इसे कि भी नामसे जान सकते हैं तमाम तरह के लिखको ने इस पर व्याक्या जो है वो अलग अलग नामसे की है तो दोस्तो 1857 का जो विद्रो था उसे हम First Ward of Independence के नाम से जानते हैं दोस्तो अगर मैं कहूँ ये प्रजातंतर का विद्रो नहीं था बलकि प्रजातंतर पर राज करने वाले राजाओं का विद्रो था तो ये कहना गलत नहीं होगा लेकिन इससे कोई भी ऐसा वर्ग अचूता नहीं रहा बात करें दोस्तो पॉलिटिकल मैप की ये 1857 का पॉलिटिकल मैप है रिवोल्ट 1857 से पहले का दोस्तो 1857 का जो रिवोल्ट था ये सतन्दा संगरामत का उसके बहुत सारे कारण थे कुछ राजनेतिक कारण थे पॉलिटिकल इश्यू थे कुछ एकॉनोमिक कारण थे आर्थिक कारण थे कुछ सेन कारण थे जहां से इसकी शुरुआत हुई थी कुछ शोशल इशू थे सामजे कारण थे और कुछ administrative या प्रशासनिक कारण भी रहे थे दोस्तों अगर हम political issues पर जाएं तो सबसे बड़ी जो नीती थी वो लॉट डलो जी की doctrine of lapse यानि की हड़प नीती इसमें बहुत सारे लूलर इसवास से चिंतिस थे यदि उनके किसी पुत्र की मृत्ति हो जाए या कोई रानी सबसे आदा इससे प्रवावित हुई थी वो महारानी लक्षमी भाई थी जो नहीं की अपना दत्तक पुत्र बोद लिया ले लिया था लेकिन उसे जो लॉट डलो जी थे उन्होंने राजा की उपादी नहीं दी दी इसके अलाबा बहुत सारे जो राजा थे इस बास से भी दुखी थे कि ये एक तरह की जो अंग्रेजी सरकार की उनके राज्यों को हडपने की एक जो नीती लॉट डलो जी के द्वारा चलाई गयी है इस से हमारे सभी राजा जो हरप लिये जाएंगे तो कहीं ना कहीं सभी राजाओं में भी एक तरह से विद्रो की भावना जागरत हो गई वहीं दोस्तों मुसलिम्स जो समय मुगल शासन तो लगब खतम हो गया था लेकिन जो मुसलिम्स थे वो बड़े ही परिशान थे क्योंकि मुगल शासन के दोरान बादुर शाह जफर की बात करें बादुर शाह सेकंड की बात करें तो कहीं न कहीं जो मुस्लिम्स थे वो काफी परिशान थे उन्हें वो सम्मान या वो जगें नहीं मिल पाई अंग्रेजी शाषन के जो कभी मुगल शाषन में या 400 वर्षों में उन्होंने की थी या मिली थी बात करें दोस्तों economical issue की आर्थिक कारण भी थे दोस्तों आर्थिक कारण यह थे कि ब्रिटिश शाषन जो है वो भारत से जो wealth या natural resources है वो इस तरह की policies बना रहा था कि वो भारत के resources को नस्ट करके वो यूरोप ले जाया जाए जिसमें की दोस्तों farmers से ऐसी खेती करने के लिए कहा जाता था जिससे की पैसा जाद से जादा पैदा हो बात करें जैसे अफीम की खेती कराई जाए या इस तरह की खेती कराई जाए जिसमें जाद से जादा पैसा farmers को जो अंग्रेजी शाषन है उसको मिले इससे दोस्तों जो फूर्ड की शॉर्टेज बहुत जादा हो गई गरीबी आहालत हो गई किसानों की और कहीं न कहीं ये भी कारण एक रहा इसका लावे दोस्तों अगर हत करगा उद्दोग की बात करें वो भी बिलकुल खतम हो गया जिनके पास ये जॉब था वो भी बिलकुल नस्ट हो गय बात करें दोस्तों सामजे किशू की दोस्तों सामजे किशू भी बहुत बड़ा करण था जहां पर विडो की दुबारा मेरेज चाइल्ड मेरेज एलाव नहीं थी जो की भारती समाज में पहले से होती आ रही थी इसके अलाबा जो कॉमन पीपल बिटिस दुआरा जो लोगों को क्रिश्चिन ही जो क्रिश्चिन जो धर्म था उसे अपनाने के लिए भी मजबूर कर रही थी दोस्तों कुछ एड्मेंस्ट्रेटिव कॉस थे जिसमें की जो आम इंडियन था उसको हाइस पोस्ट और हैंसम सेलीज नहीं मिलती थी इन पदों पर बिटिस या अं आंगरेशों के नीचे कारणि करना पड़ता था तो यहां से विद्रों का जो उदह है वो माना गया है प्रशासनिक कारणों की बदे से बात करें तो सो मिल्लिट्री कॉज़ेश और यह महत्मूर कारण था जहां से जो सैन्ने व्यवस्ताथी वो भी दिस्क्रिमिनेशन के उपर आधारित थी भारते सिपाईयों के साथ हमीशता अंग्रेज भेदवाव किया करते थे जिससे की रोज जो है वो सिपाईयों में व्याप था इसके अलावा जो सिपाईयों को दोस्तों उचे पाद यह हैंडसम सेलीज नहीं दिया दी थी सबसे उचा पाद दोस्तों सू कर दिया और कही ना कही इन से इंस्पाईर होकर 9 माई 1877 का दिन जहां की बिटिश ऑफिशर का आदेश सैनिकों ने मानने से इंकार कर दिया कारण उसका था जो नए कार्टूस या कनई कार्टेज आई थी उसमें कही ना कहीं इस तरह का रूमर फैला हुआ था कि नए की चर्वी मिली हुई है और ये कही ना कहीं उनके धर्म को अपमानित करने वाला हो सकता है इस तरह का रूमर वहाँ पर फैला और इसी दोरां सिपाईयों ने विद्रो कर दिल्ली की ओर कूच किया बहादूर शाह जफर उस समय पेंशन पा रहे थे अंग्रेजी सरकार के द मेरे साथ आ जाएं तो कहीं ना कहीं हम लोग मुगनवंस की जो खत्म होनी की कगार पर था उसको हम आगे बढ़ा सकते हैं और इसी दोरान भादर शाह ने अपने आपको जो है भारत का शेहनशा या एंपरर घोशित कर दिया और जो विद्रो है उस उस अंग्रेजी सरकार क खेलाव जो है विद्रो भारिकाने का कार किया वात करें तो उस तो रिवोर्ट के इंपोर्ट सेंटर की तो मेरट में डेली में अवद में've कानपूर में जहासी में ग्वालियर में यानि कि अगर नौथ इंडिया का पोर्शन बाना जाए तो यह हिं पर यह वित्रो हुआ और अंग्रेजों ने इसे बहुत थोड़े समय के लिए ये जो चिंगारी है वो लगी लेकिन बहुत ज़ल्दी से खत्म भी कर दिया तो 1857 के विद्रो में काफी जो वीरांगना हैं या काफी वीर लोगों ने भी सहस्पूर कार किया और अंग्रेजों के जो कुशाशन था उसके खिलाफ आवाज भी बुलंद की कुछ जाने माने लीडर्स जिनके बारे में हम लगातार पढ़ते हैं आजादी के बारे में प्रतंसुत्रा जिनमें रान्नी लक्ष्मी भाई थी तापया टोपे थे नाना साब थे इन्होंने भी फाइट को जोइन किया लेकिन दोस्तों धीरे धीरे अंग्रेजी सरकार क्योंकि यह बेसिकली जो रिवोल्ट था वो नौर्थ इंडिया में था और सब लोग जितने भी राजा थे उनका कुछ अपना मकसद था अपना राज बचाने का मकसद था उनके सामने वो सभी जो लोग थे वो एक साथ आक पर जो अपने इंट्रेस्स के मताविक वो लड़ रहे थे और कहीं न कहीं अंग्रेजी सरकार ने इसका फायदा उठाया और इस विद्रो को दमन गया इसके आउटकम्स क्या हुए दोस्तों अगर 1888 में इस विद्रो को बिलकुल खत्म कर दिया गया बाहदर शाह जफर ने सरंडर कर दिया रंगूर बेज दिये गए बाद में इनकी मृत्यूं वहाँ पर हो गई इस दोस्तों इस रिवोल्ट के अगर फेलर्स की बात करें तो इसकी बात करें तो दोस्तों लोकलाइस था मतलब छोटी-छोटी इरियों में फेला हुआ था पूर्ली और्गनाइस थ पूरी तरह से और्गनाइस किया गया था कि यह एक सवतंदस संग्राम बिलकुल नहीं था अगर इस माना जाए तो बिटिश जो थे उनके बाद बैटर रिसोर्सेस थे इस विद्रो को खत्म करने के कोई character नहीं था इस विद्रो का जो leaders थे वो उनमें जो military के skills थे बहुत ही कम नाम मत्र थे कोई unity नहीं थी और बहुत सारे राजाओं ने इसमें भाग भी नहीं लिया था लेकिन दूस्तों इस जो 1850 का विद्रो था इसे हम प्रतम सुतंतर संग्राम भी इसलिए कहते हैं कि इसके बहुत जारा impact हुए पहला ऐसा impact ऐसा लगता है कि भार जो अंग्रेजी शाषन था उससे लोग तंग आ चिके थे और कहीं ना कहीं अपने आपको आजाद या independence चाहते थे सुतंतरता चाहते थे अपने जीवन जीना चाहते थे और यह जबी मिल सकता था जब ब्रिटिश उन्हें आजा दी दे य जब विद्रोग खतम हो गया उसके impact की बात करें तो सबसे बड़ा impact हुआ कि जो company का शाषन जो की 1600 इस भी में जो इस इंडिया company की स्थापन हुई थी 1888 में यह शाषन बिलकुल खतम हो गया जो भारत था वो महारानी के अधीन आ गया government of India Act 1858 के according लोड कैनिंग पहले वाई सराय गोशित हुए और सभी जो कार कास्ते company के हाथों से बापस ले लिया गया और company बिलकुल खतम हो गई सारा जो शाषन था वो वाई सराय के माद्दम से जाना जाने जो कार था वो वाई सराही करते थे इसके बाद दोस्तों 1860 में भारती दंड सहिता भी लगी और काफी major कार हुए जिसमें भारतीयों की भी भारती लोग जो विद्रो कर रहे थे उन्हें भी मनाने का कार अंग् कि गई और उसके बाद धीरे-दीरे विकास की यत्रा भारत की विकास की यत्रा भी शुरू हुए तो दोस्तों यह कहना उच्छेत नहीं होगा कि यह भारत का प्रतम स्वतनता संग्राम था लेकिन काफी major causes ऐसे भी मिलते हैं बहुत सारे कारण ऐसे मिलते हैं कि इसे हम भार 1857 को इस वीडियो के मैंदम से समझा होगा और कारणों पर हमने प्रकाश डाला है वीडियो अच्छा लाओ तो प्लीज लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा शेयर कीजेगा बहुत बहुत धन्यवादा